तो गाइस सबसे पहले दो बहुत बड़ी अपडेट यूएई से रिलेटेड आ रही है दोस्तों। पहला जो अपडेट है वो आप देख रहे हो, तो इस तरह का गलती कोई भी अगर आप कंपनी में काम कर रहे हो, आपको कंपनी सैलरी नहीं दे रही है, आपको छुट्टी नहीं दे रही है या आपको कुछ भी प्रॉब्लम कर रही है दोस्तों, तो ये इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल नहीं है कि कोई भी कानून अपने हाथ में ले लोगे। वहाँ पे दोस्तों तो सुनवाई कर भी सकता है, लोग जाते हैं गांव वाले इधर उधर करके आपको छुड़ा लेंगे, बट यहाँ पे अगर कानून हाथ में लोगे दोस्तों तो आपके साथ बहुत बुरा हाल होगा, क्योंकि यहाँ पे सारे चीज़ें के लिए लॉ बना हुआ है। अगर आपको कंपनी बात नहीं सुन रही है तो आप गवर्नमेंट में जाओ, पुलिस चौकी में जाओ या लेबर कोर्ट में जाओ, मोहरे में जाओ, बट अपने हाथ में कानून नहीं ले सकते हो। कंपनी से कुछ भी तकलीफ़ है दोस्तों आप गवर्नमेंट को बता सकते हो, मोहरे में बता सकते हो, बट ऐसे गलती भूल कर भी किसी भी कंपनी में आप काम कर रहे हो ऐसे गलती नहीं करना। और दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट अपडेट है दोस्तों कि सात वर्क सात वर्करों को दोस्तों गिरफ्तार किया गया है और उन पे पचास हज़ार दरहम फाइन मारा गया। क्या गलती है दोस्तों? क्योंकि इनको सिर्फ रूल के बारे में पता नहीं था, इसके कारण दोस्तों, क्योंकि ये छोटी घटना है, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल में इस पर कोई कानून और कोई रूल नहीं है, कोई धर पकड़ नहीं होता है, बट यहाँ यूएई के अंदर अलग कानून है। इसलिए मैं आपको बोलते रहता हूँ कि यहाँ जिस भी कंट्री में आप रहते हो वहाँ का नियम कानून आपको पता होना चाहिए, क्योंकि कम जानकारी के वजह से जो वर्कर कैटेगरी के लोग हैं वही ज़्यादा फंसते हैं। तो ये सात बंदे तो दोस्तों, इनका नाम कंट्री का एक्सप्लेन नहीं किया गया है, पहले तो स्क्रीनशॉट पर आपको लगा कर दिखा रहा हूँ। ये ऑफिशियली पेपर में आई है खलीज टाइम्स में दोस्तों, इसमें पूरा क्लियरली बताया गया है कि सात बंदे को गिरफ्तार करके अबू धाबी कोर्ट ने इसको छः महीने का छः छः महीने का सबका जेल है और पचास पचास हज़ार दरहम फाइन है दोस्तों। तो ये गलती क्या है दोस्तों, जैसा मैं बताया कि इंडिया पाकिस्तान में ये सब गलती आम है, इसमें कोई एक्शन नहीं गवर्नमेंट लेता है, बट यहाँ पे रूल बना हुआ है कि यहाँ पे किसी को, मान लिया आप इंडिया में देखते होगे या पाकिस्तान में कि मौलवी मौलाना या फिर साधु संत किसी को झाड़ फूक करते हैं, जो जादू टोना करते हैं, जीन खबीस, इस तरह का बहुत सारा चीज़ करते हैं। तो यूएई के अंदर दोस्तों अगर ऐसे करते कोई पकड़ा जाता है तो उसका यही हाल होगा। इनको तो कम सज़ा हुआ है, I don't know क्यों, बट दोस्तों इसमें लाखों दरहम फाइन है और पाँच साल तक का सज़ा है, ठीक है, पाँच साल तक का यहाँ पे जेल में रह सकते हो। तो आप दोस्तों अगर इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में करते हो छोड़ दो, यहाँ आने के बाद यहाँ का रूल आपको फॉलो करना पड़ेगा। भूल से भी ये गलती ना करना, किसी को झाड़ फूक या किसी के पास झाड़ फूक कराने भी नहीं जाना दोस्तों, नहीं तो करने वालों को तो पकड़ा ही जाएगा, कराने वाले को भी पकड़ा जाएगा, क्योंकि जिन जिस तरह से इनको पकड़ा गया है। तो दोस्तों ये अपडेट था, ये कुछ जानकारी था। अपना राय नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि क्या ये लॉ सही है यहाँ का कानून, क्योंकि यहाँ का जो कानून है दोस्तों वो कानून है, बाकी इंडिया में पाकिस्तान में तो कानून चेंज होते रहता है, इससे ज़्यादा अंधविश्वासी लोग भरे हुए मगर कोई कार्रवाई वहाँ पे नहीं होता है। तो आप लोग क्या ये सब में विश्वास रखते हो कि नहीं, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ताकि मुझे भी पता चले कि आप क्या सोचते हो। ये कुछ जानकारी था दोस्तों, ये कुछ अपडेट था और आप लोग के लिए सावधानी वाला अपडेट है कि आप लोग सतर्क रहे, सावधान रहे और ये सब गलती ना करें। मिलता हूँ नए अपडेट के साथ, नई जानकारी के साथ। जब तक जय हिंद।